Namaskar, स्वागत है आपका हमारे channel health and medicine Hindi में। वैसे तो हम हमारी इम्युनिटी को अच्छी रखने के लिए कई सारे घरेलू नुस्खे आजमाते हैं, कई सारे आयुर्वेदिक उपचार भी करते हैं और हमारे शरीर का अच्छी तरह से ध्यान भी रखते हैं, लेकिन कुछ आदतें हमें ऐसी भी है, अगर उन्हें हम नहीं छोड़ेंगे तो हमारी इम्युनिटी बढ़ने की जगह पर कम हो जाएगी। इसलिए Aaj Ke Video Me मैं आपको ऐसी पांच आदतों के बारे में बताऊंगा। अगर आप चाहते हो कि आपकी इम्युनिटी अच्छी हो जाएगा, आपकी रोग प्रतिरोधक शक्ति अच्छी हो जाए, तो इन पांच आदतों को धीरे धीरे करके आपको छोड़ना होगा। नंबर एक है ज्यादा मात्रा में कैफीन का सेवन करना। देखिए, हम में से कई सारे लोग अपने पूरे दिन को अच्छा बनाने के लिए, पूरे दिन को एक्टिव रखने के लिए चाय और कॉफी का सेवन करते हैं। मर्यादित मात्रा से कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप बहुत ही ज्यादा मात्रा में चाय और कॉफी का सेवन करते हो तो आपके शरीर में कैफीन की मात्रा ज्यादा हो जाएगी, जिससे आपकी जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, आपका जो पाचन तंत्र है वो बिगड़ सकता है। साथ ही साथ ज्यादा कैफीन की मात्रा से आपकी जो स्लीप साइकिल है वो भी डिस्टर्ब हो जाएगी, और जिससे क्या होगा कि आपकी जो स्लीप है, आपकी नींद है वो क्वालिटी वाली नहीं होगी, आपकी नींद पूरी नहीं होगी, आपको नींद की कमी हो जाएगी। इसी नींद की कमी की वजह से जब आप सुबह, सुबह उठोगे तो आप बहुत ही थकान महसूस करोगे और आप ज्यादा मात्रा में और ज्यादा मात्रा में चाय और कॉफी का सेवन करोगे, जिससे अल्टीमेटली होगा क्या, आपके पेट में दर्द जैसा महसूस होगा, जलन जैसा महसूस होगा, ब्लोटिंग और गैस की समस्या हो जाएगी और अल्टीमेटली आपकी इम्युनिटी भी धीरे धीरे करके कम हो जाएगी। नंबर दो है ज्यादा मात्रा में नमक का सेवन करना। देखिए, जो लोग बहुत ज्यादा मात्रा में नमक का सेवन करते हैं, वो वो लोग जो ऊपर से मतलब खाने के ऊपर से भी नमक डालते हैं, उन्हें खास ध्यान रखना है कि ज्यादा नमक आपके शरीर के लिए अच्छा नहीं है। अगर सोडियम का प्रमाण आपके शरीर में बहुत ज्यादा हो जाएगा तो आपकी जो हड्डियां है वो कमजोर हो जाएगी, साथ ही साथ हाई ब्लड प्रेशर की भी परेशानी हो जाएगी। इम्यूनिटी अच्छी रखने के लिए चाहे आप कितना भी हेल्दी फूड खाए, लेकिन अगर उस फूड में नमक की मात्रा ज्यादा होगी, आपके खाने में नमक की मात्रा ज्यादा होगी, तो अल्टीमेटली आपकी इम्यूनिटी भी कम हो जाएगी। नंबर तीन है alcohol and nicotine, in short addiction. अगर आप बहुत ही ज्यादा मात्रा में शराब का सेवन करते हो, बहुत ही ज्यादा स्मोकिंग करते हो, तो आपकी इम्यूनिटी के लिए अच्छा नहीं है। अगर शराब की बात करें तो वैसे तो शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ही है, लेकिन कुछ कंट्रीज में, कुछ रीजन में एक प्रिस्क्राइब्ड मात्रा दी गई होती है, मर्यादित मात्रा एक अप्रूव की गई है जहां पर आप शराब पी सकते हो, उतनी मात्रा में पी सकते हो। लेकिन बहुत ही ज्यादा अगर आप शराब का सेवन करते हो तो one by one, step by step आपके जो वाइटल ऑर्गन्स है वो भी कमजोर होना स्टार्ट हो जाएगा और आपकी इम्यूनिटी कम हो जाएगी। इन केस ऑफ निकोटीन ऐसी कोई मर्यादित मात्रा फिक्स नहीं की गई है, तय नहीं की गई है। कम से कम आ, मात्रा भी निकोटीन की आपको बहुत ही ज्यादा बीमार कर सकती है, आपके जो ऑर्गन्स है उसे अफेक्ट कर सकती है, उसके साइड इफेक्ट कर सकती है। तो अगर आप बहुत ही ज्यादा मात्रा में अल्कोहल का सेवन करते हो या फिर निकोटीन का सेवन करते हो तो आपकी इम्यूनिटी धीरे धीरे करके कम हो जाएगी। नंबर चार है सिर्फ सिलेक्टेड वेजिटेबल्स ही खाना।
देखिए, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो सिलेक्टेड वेजिटेबल्स ही खाते हैं। कभी-कभी मैं भी बहुत ज़्यादा चूजी हो जाता हूँ। देखिए, यह चीज़ बहुत ही ख़राब है, ऐसा नहीं करना है, क्योंकि अगर आप सिलेक्टेड वेजिटेबल्स ही खाएंगे, दूसरे कुछ वेजिटेबल्स नहीं खाएंगे, तो उनमें जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स एलिमेंट्स है वो आपके शरीर में कम हो जाएगी, जिसकी मात्रा आपके शरीर में कम हो जाएगी और अल्टीमेटली आपकी इम्यूनिटी भी कम हो जाएगी। तो हो सके तो सभी प्रकार के वेजिटेबल्स आपको खाने चाहिए, खास करके जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है उसे तो आपको खाना ही है। नंबर पाँच है ज़्यादा शुगर खाना। देखिए, जो लोग मीठा खाने के शौकीन है वो भी ज़्यादा मीठा खाने के या फिर बाहर का मीठा खाने के शौकीन है, वो अल्टीमेटली उसकी जो इम्यूनिटी है उससे कंप्रोमाइज़ ही कर रहे हैं। देखिए, शुगर भी हमारे शरीर के लिए जरूरी है, लेकिन मर्यादित मात्रा में जो फिक्स की गई है, जो तय की गई है, वही मात्रा में शुगर लेना है। उसमें भी अगर ज़्यादातर शुगर नेचुरल हो तो बहुत ही अच्छा है। जैसे कि अगर आप शहद खाते हो या फिर दूध पीते हो या फ्रूट्स खाते हो जिसमें नेचुरल शुगर है तो बहुत ही अच्छा है। लेकिन अगर आप बाहर के स्वीट्स ज़्यादा खाते हो, आप बाहर का प्रोसेस फूड ज़्यादा खाते हो जिसमें शुगर की मात्रा बहुत सारी होती है, तो अल्टीमेटली आपके शरीर में क्या होगा, शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाएगी, जिससे आपकी इम्यूनिटी भी कम हो जाएगी। तो दोस्तों, यह पांच ऐसी आदत थी जिसे धीरे धीरे करके हमें छोड़ देना है अगर हम चाहते हैं कि हमारी इम्यूनिटी बहुत ही अच्छी हो जाए तो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आज का वीडियो ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। Jay Hind, Jay Bharat.